Hello, praise the Lord, God's morning again. एक और बार आज के दिन आप कैसे हैं? आज के दिन की शुरुआत आप कैसे करेंगे? ऑफ कोर्स आराधना से, प्रार्थना से, परमेश्वर के वचन से। हो सकता है आपका शाम को कहीं और से सुन रहे हैं, जैसे कि हमेशा सुनते हैं, दुनिया के अलग अलग देशों से सुनते हैं आप। मेरे लिए बड़े आदर की बात है, because you know the purpose of the video is not to reach thousands and thousands, but the purpose of the video is to reach the people, those who love to sit with the Lord. परमेश्वर के साथ जो बैठना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो मैं बनाता हूँ। And I am so honoured because of you people are studying the Bible with me. Well, हम अभी स्टडी तो नहीं कर रहे हैं, हम करेंगे बुक स्टडी वो ज़रूर करेंगे, but we we are spending time with the Lord at least ten minute. और uh, मेरे ख्याल से अब वो लोग खुश हो जाएं जो कह रहे हैं बड़े लंबे लंबे वीडियो हो रहे हैं। हाँ, हो भी रहे थे, केवल आप नहीं, मैं भी। आ, मैं तो खैर बोलता हूँ, लेकिन एडिट करने वाले मेरे भाई वो भी दुखी हो जाते हैं, सर प्लीज़ थोड़ा सा कम करो। आत्मा की प्रेरणा को कैसे कम करें? और word of God says that कि कटोरा उमड़ रहा। अब ये कटोरा क्यों उमड़ रहा है? क्योंकि हम प्राप्त कर रहे हैं भाई। किसी को स्वर्ग का राज्य मोती के समान मिल गया तो उसने ले जाकर स्वर्ग वो मोती जो है खेत में छुपा दिया। उससे बेहतर उसको कोई मार्ग नहीं मिला। खेत में छुपाया और अपनी सब संपत्ति बेचकर खेत खरीद लिया। लोग बोले पागल हो गया तू यार, तू सब कुछ क्या खेत ही खरीदेगा तो क्या करेगा और बाकी सब क्या करेगा? लेकिन ये पागलपन नहीं था, दुनिया के लिए पागलपन है, लेकिन असलियत में यही सबसे बड़ी बुद्धिमानी है। हालेलुया। और आपने भी यही चुना है, तो आज आपके दिन की शुरुआत कैसे होगी? I am not gonna tell you anything, मैं कुछ नहीं बताऊंगा, you tell me. Well, कोशिश करेंगे कम से कम हो। वैसे अब ज़्यादा बड़े अध्याय और बड़ी पुस्तक भी नहीं है, जल्दी जल्दी समाप्त होंगी। आज हम पढ़ रहे हैं योएल की पुस्तक, जैसे हमने कल इंट्रोडक्शन देखा था इस पुस्तक से। तो आइए पढ़ते हैं मुख्य संदेश। टोटल तीन चैप्टर हैं, उनमें से पहला अध्याय और पहले वचन से। यहोवा का वचन जो पतुएल के पुत्र योएल के पास पहुंचा वह यह है। बाइबल में बहुत खास बात यह है, हर पुस्तक को डिटेल में और सही तरीके से लिखा गया है, और कुछ एक जगहों पर तरीका थोड़ा अलग रहा, लेकिन ये लिखने का तरीका था। हर बार ये इंट्रोडक्शन दिया जाता कि कौन कब कहाँ से ये बात लिख रहा है, क्यों लिख रहा है। आगे लिखो, दूसरे पद में लिखा है, हे पुरनियों सुनो, हे देश के सब रहने वालों कान लगाकर सुनो, क्या ऐसी बात तुम्हारे दिनों में या तुम्हारे पुरखाओं के दिनों में कभी हुई है? अपने बाल बच्चों से इसका वर्णन करो और वे अपने बच्चों से और फिर उनके बच्चे आने वाली पीढ़ी के लोगों से।
शुभ समाचार आप और हम सुनाते हैं वो इसलिए कि आपने सुनाया, मतलब लोगों ने सुनाया, और चेलों के बाद, चेलों के बाद से पहुँचते पहुँचते आज तक मुझ तक पहुँचा, और मेरे द्वारा आप सुन रहे हैं और आपके द्वारा और भी लोग सुन रहे हैं और लोग विश्वास में आते जा रहे हैं। मैं कई बार अलग-अलग जगहों पर जाता हूँ तो लोग कहते हैं आपने उस दिन ये किया था, आपने उस दिन ये दिखाया था। मैंने बोला मैं आपको पहचानता नहीं हूँ, मैं बहुत छोटा था और आज मैं यहाँ हूँ। मैंने wow, and see the glory of God, God is speaking to the people. बच्चों के द्वारा भी, मुझे याद नहीं है, मैं पहचानता नहीं, but they know me, I don't know how they remember me. मेरे भी बाल कम हो गए हैं, you know, uh, बहुत सारी चीज़ें बदल गई हैं। I am not like like before, मैं जैसा पहले था वैसा आज नहीं हूँ, पर the message of the Bible is the same from the beginning till today and till the Christ come. आगे देखिए क्या लिखा है, सभी को बताओ, ये बताओ, ये है, अ, वचन, और ये वचन परमेश्वर ने दिया है। योएल को इस बात की परवाह नहीं है कि कौन सी बात आगे बतानी चाहिए, लेकिन योएल ने प्राप्त किया है स्वर्ग से, इसीलिए योएल ये बात आगे भी बताना चाहता है और कह रहा है अपने बच्चों को बताओ, उनको सिखाओ कि वो भी बताए, वो भी बताए, वो भी बताए, वो भी बताए। चौथे पद में लिखा है, जो कुछ गाजम नामक टिड्डी से बचा उसे अरबे नामक टिड्डी ने खा लिया, जो कुछ अरबे नामक टिड्डी से बचा उसे येलेक नामक टिड्डी ने खा लिया, और जो कुछ येलेक नामक टिड्डी से बचा उसे हासिल नामक टिड्डी ने खा लिया। हे मतवालों जाग उठो, रो, और हे सब दाख मधु पीने वालों नए दाख मधु के लिए हाय हाय करो, क्योंकि वह तुमको अब ना मिलेगा। ये दाख मधु की चिंता क्यों हो रही है? असल में ये दाख मधु शांति और आनंद की है बात है। जब अगर किसी का आनंद अगर खो जाए तो क्या होगा? तड़प जाएगा, और ये तड़प बड़ी खतरनाक है। आदमी दिन और रात हमेशा ये चाहता है कि मैं क्या करूं, मैं आराम करूं, मैं ये करूं, मैं वो करूं, मेरे लिए मस्त रहे। आदमी जो कुछ करता चाहता आराम, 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 आराम। ये भी तो आराम है कि हम चर्च की बजाय ऑनलाइन ही ज़्यादा बैठे रहते हैं आजकल बहुत सारे लोग। मैं ऑनलाइन चीज़ों के खिलाफ़ हूँ, भले ही मैं ऑनलाइन प्रोग्राम करता हूँ, लेकिन मैं ऑनलाइन चीज़ों के खिलाफ़ हूँ। मैं कहता हूँ कि जितनी व्यक्तिगत संगति की जाए उतना अच्छा है, but there are some possible points we definitely learn. हमारे पास ये ऑप्शंस हैं, तो वही है। मैं संडे चर्च ऑनलाइन करने के खिलाफ़ हूँ, बट ऐसा नहीं कि मैं नहीं करता। कुछ जगहों पर मैं कुछ प्रोग्राम करता हूँ सिर्फ अपने लोगों के लिए, ताकि मैं दूसरों के लिए वो कारण ना रहूँ। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आप ही के प्रोग्राम के द्वारा हमने बहुत कुछ सीखा, बहुत संगति पाई, बहुत ज्ञान मिला, बहुत कुछ अच्छी संगति मिली, क्योंकि उन्होंने parmeshwar ka vachan के साथ संगति की है visionary radio and TV के प्रोग्राम्स में। लेकिन मैं हमेशा प्रेरित करता हूँ, go to your church. I don't bring visionary church online, सबके लिए नहीं। Visionary चर्च सिर्फ वहाँ के लोगों के लिए है जो लोग हैं और आसपास, या जो भी हमारी ब्रांचेज हैं, दैट्स इट, नथिंग एल्स, उसके अलावा नहीं। पर जब मैं बात करूं कलीसिया की, चर्च की, तो वो व्यक्तिगत आज हम मतलब कोविड पेंडेमिक में नहीं है, कोविड में नहीं है, तो हम जा सकते हैं तो जाइए। हाँ, जिन लोगों के पास चर्च जाने की किसी भी तरह की पॉसिबिलिटीज़ नहीं है या किसी और तरह के बंधन है, फैमिली और व्हाटएवर सो एवर, तो ज़रूर उनके लिए मजबूरी है, then they can go online. आइए, हम तो ऑनलाइन है तो कुछ सीखते हैं। और देखिए आगे लिखा है छठे पद में, देखो मेरे देश पर एक जाति ने चढ़ाई की है, वह सामर्थी है और उसके लोग अनगिनत हैं। उसके दांत सींग के से और दाढ़े सीनी की सी। उसने मेरी दाखलता को उजाड़ दिया और मेरे अंजीर के वृक्ष को तोड़ डाला। उसने उसकी सब छाल छीलकर उसे गिरा दिया है और उसकी डालियाँ छिलने से सफ़ेद हो गई हैं। जैसे युवती अपने पति के लिए कटी में टाट बांधे हुए विलाप करती है, वैसे ही तुम भी विलाप करो। यहोवा के भवन में न तो अन्न बलि और न अर्घ आता है। उसके टहलुए जो याजक हैं वे विलाप कर रहे हैं। मेरी खेती मर गई, भूमि विलाप करती है, क्योंकि अन्न नष्ट हो गया, नया दाख मधु सूख गया, तेल भी सूख गया। किसके बारे में बात हो रही है? ये कौन सी जाति है जिसने हमला किया है? टिड्डियाँ। वैसे टिड्डियों का हमला पहला नहीं है, आप और हम अच्छे रीति से जानते हैं, क्योंकि मूसा के समय परमेश्वर ने ये एक विपत्ति मिस्र पर डाली थी। पर अब ये विपत्ति जो मिस्र पर परमेश्वर ने डाली थी किस पर है? अपने ही लोगों पर है। But it is not like you know जो कह दिया कि वो विपत्ति आई है, विपत्ति ये दूसरे तरीके से है। एक विपत्ति आई, उसके बाद दूसरी विपत्ति आई, उसके बाद तीसरी विपत्ति आई, किस पर? आज्ञा ना मानने वालों पर। That's the message of this book. और उसके बाद लिखा है ग्यारह वचन में, हे किसानों लज्जित हो, हे दाख की बारी के मालियों गेहूँ और जौ के लिए हाय हाय करो, क्योंकि खेती मारी गई है, दाखलता सूख गई और अंजीर का वृक्ष कुमला गया है, अनार ताड़ सेब वरन मैदान के सब वृक्ष सूख गए और मनुष्य का हर्ष जाता रहा। हे याजकों कटी में टांट बांध कर छाती पीट पीट कर रो, हे वेदी के टहलुओं हाय हाय करो, हे मेरे परमेश्वर के टहलुओं आओ टाट ओढ़े और रात बिताएँ, रात बिताओ, क्योंकि तुम्हारे परमेश्वर के भवन में अन्न बलि और अर्घ अब नहीं आते। ये दुख जताने का कारण क्या है? इस दुख के लिए प्रेरित करने का कारण क्या है? Because people of God they forgot God. उन्होंने परमेश्वर को भुला दिया है, वो परमेश्वर के साथ संगति नहीं करते और इसीलिए परमेश्वर की ओर से ये बात उनको कही है। देखिए, हर बात सीधे तरीके से कही जाए उससे हर ये तरीका यीशु का ही है। पहले उस बात को क्लियर करते एग्जाम्पल के द्वारा, एग्जाम्पल से फिर बाद में उसे समझाते हुए, जैसे कि यीशु ने बहुत सारे पैराबल्स का इस्तेमाल किया। In that same way the spirit of God speaking to the people, लोगों से वो बात कर रहा है किसके द्वारा? योएल भविष्यद्वक्ता के द्वारा। और योएल जो है परमेश्वर की ओर से बात लोगों तक कह रहा है। चौदह पद में लिखा है, वर्स फोर्टीन, उपवास का दिन ठहराओ, महासभा का प्रचार करो, पुरनियों को वरन देश के सब रहने वालों को भी अपने परमेश्वर यहोवा के भवन में इकट्ठा करके उसकी दुहाई दो। ये दुहाई की जरूरत क्यों है? क्योंकि लोग नहीं दे रहे हैं, लोग दुखी हैं, लोग परेशान हैं, लोग तकलीफ में हैं, लेकिन फिर भी वो यहोवा के पास नहीं है। मैं इज़राइल के बारे में भी देख रहा हूँ और इज़राइल के साथ जो कुछ हो रहा है उसको देखकर मैं दुखी नहीं हूँ, आनंदित हूँ कि that God is with Israel still, अभी भी है। लेकिन इज़राइल में जो बातें हैं, जो काम हैं, जो बुराई है, वो भी कोई कम नहीं है। इज़राइल पर विपत्ति पड़ी है तो परमेश्वर ने अपना हाथ इज़राइल से हटा नहीं लिया। इज़राइल चारों तरफ से दुश्मनों से घिरा हुआ है, हमेशा से घिरा हुआ था, तब भी परमेश्वर उन्हें बचाता था, आज भी बचा रहा है। लेकिन इज़राइल में पाप बहुतायत से आज भी है। हम न्याय नहीं करेंगे, न्याय परमेश्वर करेगा। And we should be careful about it. जब परमेश्वर इज़राइल का यानी यहूदियों का न्याय करेगा, आपको और मुझे नहीं छोड़ेगा। वो न्यायी परमेश्वर है, सबके लिए एक है। पंद्रह पद में लिखा है, उस दिन के कारण हाय, क्योंकि यहोवा का दिन निकट है, वह सर्वशक्तिमान की ओर से सत्यानाश का दिन होकर आएगा। क्या भोजन वस्तु हमारे देखते हुए नष्ट नहीं हुई? क्या हमारे परमेश्वर के भवन का आनंद और मगन जाता नहीं रहा? बीज ढेलों के बीच नीचे झुलस गए, भंडार सूखे पड़े हैं, खत्ते गिर पड़े हैं, क्योंकि खेती मारी गई। पशु कैसे कराहते हैं, झुंड के झुंड गाय बैल विकल हैं, क्योंकि उनके लिए चराई नहीं रही, और झुंड के झुंड भेड़ बकरियों पाप का फल भोगती रही हैं। हे यहोवा, मैं तेरी दुहाई देता हूँ, क्योंकि जंगल की चराइयाँ आग का कौर हो गई हैं और मैदान के सब वृक्ष ज्वाला से जल गए। वरन पशु भी तेरे लिए हाँफते हैं, क्योंकि जल के सोते सूख गए और जंगल की चराइयाँ आग का कौर हो गई। सोचो, चारों तरफ से आपको विपत्ति पड़ी हो तो क्या हो। अगर भारत में तेज बारिश से बाढ़ के कारण फसल बर्बाद हो जाए तो समस्या, तेज धूप के कारण, सूखे का कारण फसल बर्बाद हो जाए तो समस्या। महंगाई का कारण भी तो यही है, महंगा होता जा रहा है, आटा कब सस्ता हुआ, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है और बढ़ता ही रहेगा। और यहाँ तक कि आज you know आज हम पाकिस्तान के बारे में बोलते हैं, अरे पाकिस्तान में पानी नहीं, वहाँ पर आटा महंगा है। You know think about yourself, कल के दिन हमारे भी हो सकते हैं। Never ever you know happy for such thing. We don't really worry about this thing कि हमारे लिए परमेश्वर ने कितनी सुधियाँ रखी हैं। अगर हम ये नहीं करेंगे तो कई ऐसे देश हैं जो आज दुखी हो रहे हैं, जिनके पास कभी कमी नहीं थी। हमारे साथ भी ये दुख और समस्याएं आ सकती हैं। लेकिन योएल भविष्यद्वक्ता ने जो बात कही है, it's all about sin and forgiveness, पाप और पाप की क्षमा। पाप हमने किए, स्वीकार नहीं किए, तो क्षमा भी नहीं मांगते। अब अगर हमने ये मान लिया कि हमने पाप किया तो क्षमा मांगेंगे, और परमेश्वर इसी पश्चाताप की बात योएल भविष्यद्वक्ता के द्वारा प्रेरणा दे रहा है किसको?
इज़राइल को, यहूदियों को और आज भी आपको और मुझे। योएल भविष्यद्वक्ता ने भविष्यद्वक्ता भविष्यवाणी की पुस्तक और ये गवाही तब लिखी है 800 साल पहले yashu mashi के आने आने से पहले। और आज भी, आज 2000 साल बीत चुके, आप बात करें तो 2800 साल बीत चुके हैं इस बात को। और अब जब तक प्रभु आता है उस दिन के लिए ये भविष्यवाणी है कि वो दिन आता है। योएल भविष्यद्वक्ता ने जो जो भविष्यवाणी लिखी और वो भविष्यवाणी पूरी हुई। अगला चैप्टर जब हम पढ़ेंगे तब हम प्रेरितों की पुस्तक के दूसरे अध्याय में पवित्र आत्मा के उतरने की जो भविष्यवाणी हुई वो भविष्यवाणी पूरी होते देखते हैं, पढ़ेंगे उसके बारे में। आमीन। प्रभु आपको प्रेरित करे, फलवंत और बलवंत करे। Let's pray together. Father Lord, your word is true. प्रभु परमेश्वर, तेरा वचन सच्चा है और ये वचन हमारे लिए मार्ग है, ज्योति है। धन्यवाद तेरा कि तूने हमें दिया। मेरे भाई बहन जो दुनिया के अलग अलग कोने से संगति करते हैं, इन्हें फलवंत और बलवंत कर, ताकि प्रभु हम और अधिक तेरे वचन से, तेरे सेवकों से सीखें। प्रभु धन्यवाद जो तूने हमसे बात की। मेरे भाई बहन पर दया कर, इन्हें इनके जीवन में तेरी भलाई, तेरी करुणा, तेरी कृपा और आशीष हो। इनकी आवश्यकताओं को तू पूरा कर और भी बढ़कर आत्मिक आवश्यकताओं को, ताकि प्रभु हर परिस्थिति का आत्मिक रीति से उत्तर दे सके। मसीह यीशु के नाम से दुआ में माँगता हूँ, आमीन। खुदा बरकत करे, उसकी महिमा सदैव आपके जीवन में हो। आमीन। We'll see you again tomorrow. Praise the Lord.
इस खूबसूरत दुनिया के अलग अलग चेहरे, कोने कोने के चेहरे, इस देश के चेहरे, उस देश के चेहरे, चेहरा कोई भी हो, लेकिन उस पर मुस्कुराहट सिर्फ yashu mashi के नाम के कारण ही होती है।